हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि CLAT PG Exam क्या होता है और सभी लॉ ग्रेजुएट्स को CLAT PG Exam कब और क्यों देना चाहिए। यह वीडियो सभी लॉ ग्रेजुएट्स के लिए यूजफुल होगा। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोज को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, क्लैट अर्थात common law admission test Bharat में 22 नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी में यूजी और पीजी लॉ कोर्सेज में एडमिशन के लिए centralise national level entrance exam है। इसके अतिरिक्त 43 टॉप प्राइवेट लॉ इंस्टीट्यूट्स भी क्लैट स्कोर के आधार पर लॉ ग्रेजुएट्स के लिए जो पोस्ट ग्रेजुएट लॉ कोर्स हैं और ग्रेजुएट लॉ कोर्स हैं उसमें एडमिशन उपलब्ध कराते हैं। तो दोस्तों, कंसोर्टियम ऑफ NLUs के द्वारा प्रत्येक वर्ष क्लैट पीजी के एप्लीकेशन फॉर्म मांगे जाते हैं। क्लैट पीजी के लिए सभी उम्र के ऐसे लॉ ग्रेजुएट्स अप्लाई कर सकते हैं जिनके 3 ईयर या 5 ईयर LLB में कम से कम 50% मार्क्स हों। यदि एससी एसटी कैंडिडेट है तो मिनिमम 45% मार्क्स होने चाहिए। दोस्तों, यदि संक्षेप में कहें तो क्लैट पीजी एक लॉ एंट्रेंस एग्जाम है जिसमें प्राप्त स्कोर के आधार पर इंडिया की टॉप लॉ यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूट्स के LLM कोर्स में एडमिशन मिलता है। सभी लॉ ग्रेजुएट्स को CLAT PG Exam अवश्य देना चाहिए क्योंकि CLAT पीजी एंट्रेंस एग्जाम में प्राप्त अंकों के आधार पर भारत सरकार की मिनी रत्न या महारत्न का दर्जा प्राप्त कंपनीज में लॉ ऑफिसर या सीनियर लॉ ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म्स मांगे जाते हैं। पीएसयूज में जॉब के लिए CLAT PG Exam देना अनिवार्य होता है। यदि आप मल्टीनेशनल कंपनीज में जॉब पाना चाहते हैं तो भी आपको क्लैट पीजी जो एग्ज़ाम है वो अवश्य देना चाहिए। CLAT PG Exam के माध्यम से NLU से LLM पास कैंडिडेट्स को अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ और सैलरी मिलती है। CLAT PG Exam की प्रिपरेशन जब आप लॉ डिग्री के फाइनल ईयर में हो तभी स्टार्ट कर देनी चाहिए और पहला CLAT पीजी एंट्रेंस एग्ज़ाम भी आपको उसी समय देना चाहिए क्योंकि इस समय आपका लीगल फील्ड का नॉलेज और स्टडी रनिंग में होती है। तो दोस्तों, हमारा आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। बहुत-बहुत धन्यवाद।